तो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं एकदम quick and easy Gujarati style breakfast. तो हम बनाने वाले हैं Khichu, राइस फ्लावर से इसे हम बनाएँगे और बहुत ही जल्दी बन जाता है, खाने में भी एकदम डिलीशियस है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो एक कप चावल के आटे से हम बनाने वाले हैं Khichu. तो इसके लिए हमें लेना है तीन कप जितना पानी। तो ये है इसका रेशियो। अगर एक कप आप चावल का आटा लेते हैं तो उसी कप से नाप के आपको लेना है तीन कप जितना पानी। तो चलिए पानी हमने ले लिया है। गैस को ऑन करेंगे, पानी को गर्म करेंगे और अभी इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले ताकि हमारा जो Khichu है वो एकदम फ्लेवरफुल और टेस्टी बने। तो एक टीस्पून जितना जीरा डालेंगे, एक टीस्पून जितनी अजवाइन डालेंगे, एक टेबलस्पून जितना हम तिल डालेंगे इसमें। क्रश किया हुआ हम डाल देंगे इसमें अदरक और मिर्ची एक टेबलस्पून जितना। और Khichu को एकदम लाइट और फ्लफ़ी बनाने के लिए एक चुटकी जितना इसमें हम डाल देंगे बेकिंग सोडा। और अभी लो मीडियम फ्लेम पे हमें इस पानी को उबलने देना है पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि जितने भी हमने फ्लेवर इसमें डाले हैं वो अच्छे से पानी में घुल जाए। चलिए तो पानी जो है वो उबल चुका है। अभी इसमें हम डालेंगे चावल का आटा। तो थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम बंद कर देंगे ताकि जो आटा है वो डालने से इसमें कोई लम्स ना बने। तो जिस कप से पानी हमने नापा था उसी कप से चावल का आटा लिया है एक कप, और थोड़ा थोड़ा करके हम चावल का आटा इसमें डालते जाएँगे और इसे विस्क करते जाएँगे ताकि इसमें कोई भी लम्स हो टूट जाए और हमें चाहिए एकदम स्मूथ Khichu. और अभी इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार और इसके साथ इसमें हम डाल देंगे धनिया पत्ती। और अभी हम गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और लो फ्लेम पे इसे हमें सिर्फ एक से दो मिनट के लिए ही पकाना है। तो अभी आप देख सकते हैं जो मिक्सचर है इसने पैन की साइड छोड़ना शुरू कर दिया है, ये थिक हो चुका है। तो चलिए गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। अभी हम लेंगे एक थाली और इसे हम कर लेंगे ग्रीस। तो थोड़ा सा तेल डाल के इसे हम ग्रीस कर लेंगे। और अभी ये जो मिक्सचर हमने बना के रखा है इससे इस थाली में हम स्प्रेड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो जल्दी से नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस कर लीजिए। वीडियो को एंड में शेयर करना भी ना भूलिएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट में यमी टाइप ज़रूर करिएगा ताकि मैं आपको thank you बोल पाऊँ। और ऐसी टेस्टी रेसिपी के लिए जल्दी से मेरे पेज को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए अभी इसे हमें करना है स्टीम। तो पानी को ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया है, इसे हम स्टीमर में रख देंगे, ढक्कन को बंद कर देंगे और इसे हम स्टीम होने देंगे आठ से दस मिनट तक। तो चलिए हमारा जो Khichu है उसे और भी टेस्टी बनाते हैं। तो एक फ्राइंग पैन लेंगे, इसमें हम डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच जितना तेल। तेल को एकदम गर्म करेंगे। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून जितना बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। लहसुन को फ्राई कर लेंगे तेल में। इसमें डालेंगे तिल, लाल मिर्ची पाउडर, और थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक मिक्स कर लेंगे। तो जो Khichu है, इसके साथ लहसुन का जो कॉम्बिनेशन है, वो बहुत ही बढ़िया रहता है। तो चलिए आठ से दस मिनट हो चुके हैं और जो Khichu है, वो भी स्टीम हो चुका है। तो चलिए अभी इसे हम निकाल लेते हैं। और ये जो Khichu है, इसे हमें गर्मा गर्म ही सर्व करना है। तो आप देख सकते हैं जो Khichu है, ये कितना टेम्पटिंग लग रहा है। इसमें जो स्पाइसेस हमने डाले हैं, इसका एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा गार्लिक ऑयल और थोड़ा सा हरा धनिया। तो जो गार्लिक ऑयल है, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। आप इसकी जगह पे नॉर्मल तेल डाल के भी खा सकते हैं या तो ऐसे भी इसे खा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट और लाइट बना है, एकदम मेल्ट इन माउथ है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को breakfast या तो इवनिंग स्नैक के लिए ट्राई ज़रूर करना। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और फॉलो करना ना भूलिएगा। तो हम जल्द मिलेंगे ऐसी टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।